बच्चों, आज हम द्विआधारी संक्रियाएँ अर्थात बाइनरी ऑपरेशन के बारे में पढ़ेंगे। पूर्व की कक्षा में आपने जैसे अध्ययन किया है, अंकगणित एवं बीजगणित पर संक्रियाएँ, चार मौलिक संक्रियाएँ आपने देखा है। जोड़ना, घटाना, गुणा करना एवं भाग करना। मान लीजिए स्मॉल ए और स्मॉल बी दो वास्तविक संख्याएँ हैं, तो इन पर चारों मौलिक संक्रिया को हम क्रमशः a plus b, a minus b, a into b और a डिवाइडेड बाई बी, जहां b is not equal to zero से दर्शाते हैं। बच्चों, इसी के कड़ी में आपने समुच्चयों के बारे में भी पढ़ा है, जैसे कि प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय, इसको कैपिटल एन से दर्शाते हैं और इसको लिखते कैसे हैं, capital N is equal to bracket के अंदर starting from one comma two comma three comma four comma and so on. ठीक इसी प्रकार से पूर्ण संख्याओं का समुच्चय, जिसको हम W कैपिटल डब्ल्यू से दर्शाते हैं और उसको हम लिखते हैं रोस्टर फॉर्म पे W is equal to bracket के अंदर zero comma one comma two comma three comma four and so on. इसी प्रकार से हम पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय जिसको कैपिटल जेड से दर्शाते हैं, अर्थात Z is equal to zero one two three four and so on, and zero के left side minus one minus two minus three minus four and so on. ठीक इसी प्रकार से परिमेय संख्याओं का समुच्चय जिसको Q से दर्शाते हैं और इसको हम समुच्चय निर्माण रूप में लिखते हैं Q is equal to bracket के अंदर P by Q such that P and Q belongs to Z but Q does not is equal to zero. फिर हम अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय जिसको Q डैश से दर्शाते हैं, अर्थात जो संख्याएँ P बटे Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। और लास्ट हम पहुंचे थे वास्तविक संख्याओं का समुच्चय जिसको कैपिटल R से दर्शाते हैं, अर्थात capital R is equal to Q union Q dash.
तो आपने इन सारे समुच्चयों को सांकेतिक रूप में और इनसे संबंधित आपने सवाल पिछली क्लास में किए हैं। बच्चों, इनको आपको ध्यान पर रखना है। हम आगे जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं उस चैप्टर में इस पूरे समुच्चय का उपयोग होगा। बच्चों, आपने इसी अध्याय के अंतर्गत दो और बातें आपने पढ़ लिया है, संबंध अर्थात relation और दूसरा फलन अर्थात FUNCTION। आइए हम संक्षिप्त में संबंध और फलन की कम से कम परिभाषा को हम यहां पर जान लेते हैं। संबंध, दो समुच्चयों के बीच संबंध। वास्तव में संबंध होता क्या है? समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध कैपिटल आर द्वारा दर्शाया जाए तो संबंध आर समुच्चय ए और समुच्चय बी के कार्तीय गुणन का उपसमुच्चय होता है। अर्थात इसको प्रदर्शित करते हैं R is the subset of A cross B। जैसे कि R is equal to bracket के अंदर क्रमित युग्म small a small b such that A B का भाई है। एक उदाहरण हम लेकर के इसको ऐसा समझ लेते हैं। ठीक इसी प्रकार से हम फलन को भी देखते हैं। फलन भी एक विशेष प्रकार का संबंध ही होता है। फलन यदि हम इसे संकेत f से दर्शाएं तो इसको लिखा जाता है f such that A tends to B, जिसमें समुच्चय A को प्रांत और समुच्चय B को सह प्रांत कहा जाता है। इसके हमने कई सवाल और उदाहरण देखे हैं। आपने इन सारे स्थितियों में देखा सभी में समुच्चय का उपयोग हुआ है। तो चलिए बच्चों, हम इन सारे पूर्व ज्ञान के आधार पर द्विआधारी संक्रिया क्या है आज हम समझेंगे। द्विआधारी संक्रिया क्या है जानते हैं। सबसे पहले यहां पर द्विआधारी का अर्थ दो आधार वाली, जिसमें किसी एक ही समुच्चय ए के किन्हीं दो अवयवों स्मॉल ए तथा स्मॉल बी को समुच्चय ए के ही किसी अवयव से संबंध करना है और इसे निम्न प्रकार परिभाषित करते हैं।
इसको हम इस प्रकार से किसी समुच्चय ए में एक द्विआधारी संक्रिया स्टार, ये जो संकेत है स्टार, ये द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है। एक फलन star such that A cross A tends to A है। हम संक्रिया स्टार ब्रैकेट में ए कॉमा बी को ए स्टार बी से निरूपित करते हैं, जहां क्रमित युग्म A comma B belongs to A cross A तथा A star B belongs to A. यहां पर बाइनरी में बाई यानी दो, ऑपरेंड्स ए और बी संक्रिया में भाग लेने वाला होता है और operation plus, minus, divide, multiply, LCM, less than, greater than, HCF, ये सभी ऑपरेशन यानी संक्रियाएं हैं। इसमें संकेत स्टार संक्रिया यानी ऑपरेटर को दर्शाता है। अब इस फलन स्टार में ए क्रॉस ए प्रांत तथा ए सह प्रांत को दर्शाता है। याद रखें, प्रांत के अवयव क्रमित युग्म ब्रैकेट में ए कॉमा बी के रूप में होंगे तथा स्मॉल ए व स्मॉल बी के बीच संक्रिया करने पर प्राप्त अवयव स्मॉल सी उसी समुच्चय ए यानी सहप्रांत के अवयव होना चाहिए। आइए इस परिभाषा को एक उदाहरण से समझते हैं। फलन f such that a cross A tends to A द्विआधारी संक्रिया कहलाता है। मान लीजिए समुच्चय ए बराबर ब्रैकेट के अंदर one comma two comma three comma four comma five, तब ए क्रॉस ए अर्थात कार्तीय गुणन बराबर one one comma one two comma one three comma one four comma one five comma two one comma two two comma two three two four two five three one three two three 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 four three five four one Four two four three four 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 five comma five one comma five two comma five three comma five four comma five five. यहाँ पर इस फलन का डोमेन अर्थात D of F is equal to A cross A तथा codomain of F is equal to समुच्चय ए। अब star A comma B is equal to A star B, जहां A comma B belongs to A. Star द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है। यदि संक्रिया स्टार योग को दर्शाता हो तब स्टार वन वन में one plus one is equal to two which belongs to A, star one two में one plus two is equal to three which belongs to A, star one three में one plus three is equal to four which belongs to A, star one four में one plus four is equal to five which belongs to A. ये सभी द्विआधारी संक्रियाएं हैं, किंतु स्टार वन फाइव में one plus five is equal to six which does not belongs to A, अर्थात यह द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ठीक इसी प्रकार हम देखें two plus one is equal to three which belongs to A, two plus two is equal to four which belongs to A, two plus three is equal to five which belongs to A, अतः ये भी द्विआधारी हैं। किंतु two plus four is equal to six which does not belong to A, ठीक इसी प्रकार two plus five is equal to seven which does not belongs to A, ये दोनों द्विआधारी नहीं हैं। तो इस प्रकार हम द्विआधारी है अथवा नहीं इसकी पहचान कर सकते हैं। अब हम एक और उदाहरण लेते हैं। Star such that n cross n tends to n में परिभाषित संक्रिया star a comma b is equal to A plus B, जहां a comma b belongs to N पर विचार करते हैं। मान लेते हैं a is equal to two, b is equal to three, तब two plus three is equal to five which belongs to N.
चूँकि प्राकृत संख्याएँ योग पर संवृत होता है। ध्यान दीजिए बच्चों, संवृत गुण, इसको आपको ध्यान रखना आवश्यक है। अतः प्राकृत संख्या n पर प्लस एक द्विआधारी संक्रिया है, अर्थात हम इसको इस प्रकार संकेत के रूप में लिखेंगे, plus such that n cross n tends to n एक द्विआधारी संक्रिया है, जबकि two minus three is equal to minus one which does not belongs to n। चूंकि प्राकृत संख्याएँ अंतर में संवृत नहीं है, क्या मतलब इसका? यह आवश्यक नहीं कि दो प्राकृत संख्याओं का अंतर सदैव प्राकृत संख्या ही आए। अतः प्राकृत संख्याएँ ऋण संक्रिया पर द्विआधारी संक्रिया नहीं है, अर्थात हम इसे संकेत के रूप में लिखेंगे minus such that n cross n tends to n द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ठीक इसी प्रकार यदि हम a बराबर दो कॉमा b बराबर तीन, तब दो गुना तीन बराबर छः जो n के अवयव हैं। चूंकि प्राकृत संख्याएँ गुणा पर संवृत होता है, इसलिए प्राकृत संख्या पर गुना एक द्विआधारी संक्रिया है। अतः सांकेतिक रूप में गुना such that n cross n tends to n एक द्विआधारी संक्रिया है, जबकि संक्रिया भाग में a बटे b बराबर दो बटे तीन जो कि प्राकृत संख्या नहीं है, अर्थात भाग में प्राकृत संख्याएँ संवृत नहीं हैं। इसलिए सांकेतिक रूप में संक्रिया भाग such that n cross n tends to n एक द्विआधारी संक्रिया नहीं है। एक और उदाहरण लेते हैं, पूर्णांकों का समुच्चय z लेते हैं, star such that z cross z tends to z प्रांत z cross z तथा सह प्रांत z है।
आइए हम इसको एक फ्लो चार्ट, आप स्क्रीन पे देखिए, एक फ्लो चार्ट दिखाया गया है। हम इस फ्लो चार्ट के माध्यम से द्विआधारी संक्रिया को समझने का प्रयास करेंगे। समुच्चय z is equal to bracket के अंदर zero one two three dash dash dash, ठीक इसी प्रकार से minus one minus two minus three dash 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 पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय है। हम इसके कोई दो अवयव लेते हैं, z के अवयव a एवं b। प्रांत z cross z के अवयव क्रमित युग्म A B belongs to Z cross Z। इसका पहला अवयव a और दूसरा अवयव b, इनके बीच जब हम द्विआधारी संक्रिया करते हैं, संक्रिया स्टार ए कॉमा बी या ए स्टार बी, या हम इसको पढ़ेंगे A is operated to B. Flow chart में देखें, ये द्विआधारी संख्या स्टार क्या क्या हो सकता है, प्लस माइनस गुना। अब ए और बी के बीच में जब हम ये संक्रिया करते हैं तो तीसरा पूर्णांक सी प्राप्त होता है, C belongs to Z। ये हमें आउटपुट के रूप में मिलता है। इस बॉक्स को देखिए, आउटपुट के रूप में z is equal to zero comma one comma two comma three dash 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 minus one comma minus two comma minus three dash dash dash, अर्थात हमें z ही प्राप्त होता है। हम इसे और समझ सकते हैं कि a comma b belongs to Z, तब पहला a plus b is equal to c belongs to Z, दूसरा a minus b is equal to c which belongs to Z, तीसरा a into b is equal to c which belongs to Z। इस प्रकार यदि क्रमित युग्म A B belongs to Z cross Z तथा A star B belongs to Z, तब संक्रिया स्टार द्विआधारी कहलाएगा।
अर्थात द्विआधारी संक्रिया संवृत नियम का पालन करता है। तो बच्चों ये ध्यान रखना है, सदैव द्विआधारी संक्रिया संवृत नियम का पालन करता है। याद रहे, द्विआधारी संक्रिया के लिए पहला कोई न कोई एक संक्रिया होना जरूरी है और दूसरा कोई एक समुच्चय हो जिस पर हमें संक्रिया करना है। आइए हम विभिन्न संख्याएँ जो चार मौलिक संक्रिया पर द्विआधारी है या नहीं देखते हैं। स्क्रीन पे आप एक सारणी दिखाया गया है, इस सारणी को ध्यान से देखें। ये आयताकार बॉक्स में ये सारणी उल्लेखित है। लेफ्ट कॉर्नर अपर कॉर्नर में देखिए, ये संकेत स्टार जो कि द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है अंकित है और सबसे ऊपर की पंक्ति में हम समुच्चय, प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय n, पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय z, परिमेय संख्याओं का समुच्चय q, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय r, धनात्मक वास्तविक संख्याओं का समुच्चय r plus अंकित है और प्रथम स्तंभ में संक्रिया प्लस माइनस इनटू डिवाइड क्रमशः अंकित है। अब हम पहला देखेंगे कि प्राकृत संख्या पर प्लस द्विआधारी है या नहीं। यहां लिखा हुआ है है। Z में प्लस द्विआधारी संक्रिया है या नहीं है। Q पर प्लस द्विआधारी है या नहीं है। ठीक इसी प्रकार से वास्तविक संख्याओं पर धन जो है द्विआधारी है, धनात्मक वास्तविक संख्याओं पर धन संक्रिया द्विआधारी है। अब आइए हम माइनस पर इन सभी समुच्चयों के लिए द्विआधारी है या नहीं। माइनस के लिए प्राकृत संख्या के लिए द्विआधारी नहीं है, पूर्णांक पर माइनस द्विआधारी है, परिमेय पर माइनस द्विआधारी है, वास्तविक संख्याओं पर माइनस द्विआधारी है, किंतु धनात्मक वास्तविक संख्या पर ऋण संक्रिया द्विआधारी नहीं है। इसके पूर्व के उदाहरण में आपने देखा है, तो इसे याद रखना इस टेबल पे। फिर हम तीसरी संक्रिया गुना को देखते हैं। प्राकृत संख्या पर द्विआधारी है, पूर्णांक संख्याओं पर द्विआधारी है, परिमेय संख्याओं पर द्विआधारी है, वास्तविक संख्याओं पर द्विआधारी है तथा धनात्मक वास्तविक संख्याओं पर भी द्विआधारी है। आइए हम भाग पर देखते हैं। भाग संक्रिया, भाग संक्रिया जो है प्राकृतिक संख्याओं पर द्विआधारी नहीं है, पूर्णांक पर द्विआधारी नहीं है, परिमेय पर द्विआधारी है, वास्तविक संख्या पर द्विआधारी नहीं है भाग, क्योंकि यदि हम परिमेय संख्या यदि हम ए बटे बी के रूप में लिखते हैं और यदि बी शून्य आ जाता है तब उस स्थिति में वह परिभाषित नहीं होता है। ठीक इसी प्रकार से आर प्लस पर आर प्लस यानी धनात्मक वास्तविक संख्या पर भाग द्विआधारी संक्रिया है। तो ये बच्चों आपको इस टेबल से आप दिमाग में इसको याद रख सकते हैं।